हेलो दोस्तों, HINDI MIRROR पर फिर से आपका स्वागत है। अभी जो हम कंटेंट लेकर आए हैं UTTRAKHAND OPEN UNIVERSITY से संबंधित ये आपके लिए कंटेंट है। और यहाँ पर एक अनाउंसमेंट हुआ है UTTRAKHAND OPEN UNIVERSITY का और लेटेस्ट अपडेट है। तो चलिए शुरू करने से पहले आपसे वही निवेदन कि अगर अभी तक HINDI MIRROR से आप नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, क्योंकि HINDI MIRROR की तरफ से हमेशा UTTRAKHAND OPEN UNIVERSITY, Shridev Suman university और साथ में H N B Garhwal university से संबंधित जितने भी अनाउंसमेंट होते हैं, लेटेस्ट अपडेट हमेशा आपको अपडेट किया जाता है। और साथ में आपके जितने भी रिजल्ट अनाउंस होते हैं, तीन यूनिवर्सिटी के जितने भी नोटिफिकेशन आते हैं, सबकी जानकारी आप तक पहुंचती है। तो बेनिफिशियल वीडियो आप तक मिलती हैं, तो उनको जानने के लिए, समझने के लिए और आप तक पहुंचने के लिए सब्सक्राइब करना ज़रूरी है। तो सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए सभी स्टूडेंट्स को, क्योंकि ये अनाउंसमेंट जो हम लेकर आए हैं सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, सभी क्लासेस के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए आपको बता देते हैं कि आपके लिए यहाँ पर नोटिफिकेशन निकल कर आया है। तो अगर आपको UTTRAKHAND OPEN UNIVERSITY में एडमिशन लेना है तो एडमिशन डेट आ चुकी है और न्यू एडमिशन अगर आपको लेना है तो आप न्यू एडमिशन भी ले सकते हैं। और अगर आपका एडमिशन है तो आपको दोबारा से अपना रजिस्ट्रेशन कराना होता है, तो ऑनलाइन प्रवेश परीक्षा लेनी होती है पाठ्यक्रम में, वो आप लेने चाहें तो ले सकते हैं। डेट आ चुकी है, एक जनवरी से स्टार्ट हो चुके हैं आपके। और ये जो आपके एडमिशन चलेंगे, ये बता देते हैं कि आपके कब तक ऑनलाइन प्रवेश परीक्षा यानी कि प्रवेश प्रारंभ चलेंगे। यहाँ पर इन्होंने बताया है कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के पूर्व में प्राप्त निर्देशों के क्रम में आपको 1 जनवरी 2023 से उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के सभी पाठ्यक्रमों में ऑनलाइन प्रवेश प्रक्रिया प्राप्त परीक्षा निकल रहा है मुझसे, चलिए प्रक्रिया प्रारंभ हो रही है। प्रवेश विवरण का विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर उपलब्ध है। कृपया अपने अध्ययन केंद्र में अध्ययनरत शिक्षार्थी जो हैं अगले सेमेस्टर में प्रवेश हेतु सूचित करने का कष्ट करें एवं सभी इच्छुक नवीन प्रवेश सारथी जो हैं वो विश्वविद्यालय के विभिन्न पाठ्यक्रमों में प्रवेश हेतु मार्गदर्शन प्रदान करें। तो जो चीज़ मैंने अभी आपको बताई थी, अगर आप ऑलरेडी पढ़ रहे हैं तो अगले सेमेस्टर में आपको अपना प्रवेश लेना होता है और अगर आप न्यू एडमिशन चाह रहे हैं तो आप न्यू एडमिशन भी ले सकते हैं। और यूजीसी द्वारा प्रवेश की अंतिम तिथि क्या तय की गई है, 28 फरवरी, यानी कि आपके पास अब डेढ़ महीना ही रह गया है। डेढ़ महीना क्या समझो, एक महीना ही समझो आप। तो एक महीने के अंदर बहुत से स्टूडेंट तक ये जानकारी नहीं पहुंचती है। ऐसे मेरे नॉन में बहुत बच्चे बाद में आते हैं कि मैम फॉर्म कब भरे गए, हमें पता ही नहीं चला। तो मैं इसलिए ही कहती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए, जिससे जो महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन आते हैं, जैसे कि अब ये अनाउंसमेंट अब ये अनाउंसमेंट जो हुआ है जनवरी का तो एडमिशन का तो सभी तक ये जानकारी पहुँच जाएगी अगर आप इसको शेयर करोगे। अब यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बता देती हूँ। कई स्टूडेंट्स कई बार कंफ्यूज रहते हैं कि एडमिशन किस बेस पर हो, कैसे हो तो आप इसमें डायरेक्ट अपना भी ऑनलाइन अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। अगर आपसे ऑनलाइन खुद से फिल नहीं होता तो आप साइबर पर जाकर कर सकते हैं। अगर आप साइबर पर नहीं जा रहे हैं तो जिस भी जिस भी इंस्टीट्यूशन से या जिस भी कॉलेज से या जिस भी संस्थान से आप फॉर्म भर रहे हैं तो वहाँ भी आपको ये फैसिलिटीज़ दी जाती है कि वो आपका फॉर्म फिल करें तो आप वहाँ पर भी जाकर अपना फॉर्म फिल करवा सकते हैं। अब बात आती है एडमिशन की। जो एडमिशन है वो किसका होता है? अब हम आपको बता दें, जैसे कि आपने सेमेस्टर में एडमिशन लिया है समर में तो आपको विंटर में भी दोबारा से एडमिशन लेना होता है, क्योंकि सेमेस्टर की क्लास सिर्फ़ सिक्स मंथ की होती है। जो ईयरली वाले होते हैं, वो विंटर में भी डाल सकते हैं अपना फ़ोन और समर में भी डाल सकते हैं। लेकिन जिन्होंने समर में ऑलरेडी डाला हुआ है तो वो समर में ही अपना ईयरली वाले स्टूडेंट्स फिल करते हैं फॉर्म और जिन्होंने विंटर में डाला है अपना फॉर्म, वो विंटर में ही फिल करते हैं अपना ईयरली वाले स्टूडेंट। और सेमेस्टर वालों को विंटर में भी फॉर्म फिल करना होता है और समर में भी अपना फॉर्म फिल करना होता है। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी थी। अगर आपको भी कोई डाउट है एडमिशन को लेके तो आप जो है मैसेज कर सकते हैं और अपनी क्वेरीज भेज सकते हैं। तो बने रहिए HINDI MIRROR के साथ ऐसे ही बेनिफिशियल वीडियो के लिए और जल्दी से जल्दी अपने एडमिशन लीजिए। और एक बात और, जो विंटर वाले हैं उनकी डेट शीट आने वाली है, फॉर्म जो है जल्दी ही अपने फिल कर दीजिए क्योंकि ट्वेंटी एट यहाँ पर इन्होंने डेट दे दी है। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि फॉर्म जो है फिल होते रहते हैं, असाइनमेंट चल रहे हैं आपके, थर्टी वन लास्ट डेट है, तो जब अट्ठाईस फरवरी इन्होंने इसकी कर दी है तो हो सकता है आपके एडमिशन जो असाइनमेंट है वो भी अट्ठाईस फरवरी तक चले जाएं। तो असाइनमेंट अपने करते रहिए और एग्जामिनेशन की जैसे ही आपकी डेट शीट आएगी आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंच जाएगी।